चांद्रा एंट व्रत साधना केवल आध्यात्मिक तब साधना ही नहीं है, वरन शरीर शोधन के साथ मनों विकारों के समाधान का श्रेष्ट उपचार भी है, जिससे साथक की आत्मिक प्रगती के साथ शारेरिक और मानसिक दोशों को सुधारते हुए लौकिक जीवन में सु उपयोगी है, पंडित श्री रामशर्मा आचारिया, पुस्तक का नाम चांद्रान कल्पसाधना, पुस्तक परीजय, उपके अनुसार पंच कर्म चिकित्स्या द्वारा शरीर कत्मलों का नशकासन किया जाता है, इससे शरीर की शुद्धी होकर नए उपचार की प्रिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् मेले कुचेले मन को साफ करने की, हे स्थिती को श्रे में बदलने की, गिरी गंदी जिन्दगी का काय कल्प जैसा परिवर्थन करने की, कपड़े थोने जैसी सरल और चमतकारी विधी. सबसे पहले गरम पानी में कपड़े को डालें, अर्थात अपने गुण, गर्म, सुभाव की मलीनताओं को समझें, इस जीवन में कियवे पापों का स्मर्ण करें, और उन्हें छोड़ने के लिए प्रबल तरपन उत्पन करें, इसके बाप उलाएं, अर्थात अपनी जो बु कट कर दें, मन में दुराव की कोई काह न रखें, पीतर और बाहर से एक जैसे हो जाएं, उसके बाद साबुन लगाएं, अर्थात अपनी गती विदियों को बदल कर श्रेता के पत पर चलने का निश्चे करें, फिर कपड़ों की पिटाई करें, अर्थात पिछली भूलों के दंड स्वरूप, स्वेच्छा पूर्वक, शारिरिक और मानसिक सुविधाओं से कुछ समय के लिए खुद को वंचित कर दें, फिर कपड़ों को कलफ लगा कर लोहा कर दें, अर्थात भावी जीवन की रीती नीती का विवस्था पूर्वक निर्धारन करें, चांदराय व्रत साधना, चांदरायन साधना पापों के प्राश्चित में किस प्रकार सहायत है, प्राश्चित प्रकिरिया में धोबी के विविन्न करिया कलापों का किस प्रकार समावेश है, चांदरायन व्रत साधना में किन नियमों का पालन करना होता है, चांदरायन आधार के चांद्रायन व्रत साधना से क्या लाब मिलता है? इन सभी प्रश्णों का उत्तर लेकर आपके समक्ष प्रस्तूत है एक लगू पुस्तक चांद्रायन कल्प साधना जिसमें लेखक ने प्राश्चित के साथ साथ आरोग्य लाब, स्वास्त संतूलन, द्रिश्ट्रिकोन का परिवर्तन, भविष्य निर्धारन एवं आतनिक प्रगर्तिकी वेज्ञानिक विदी की विस्त चर्चा की है पुस्तक के कुछ अन्श चांद्रायन साधना को व्रत तप एवं नाम से भी जाना जाता है व्रत अर्थात संयम, अनुशासन, निर्धारन एवं परिपालन तप अर्थात संचित कुसंसकारों से संगर्ष और शालिंता के अवधारना का अभ्यास पुरुशार्थ कल्प अर्थात पिछली हे स्थिति को उलट कर उस स्थान पर उत्करस्टता का प्रतिस्थापन यह तीनों ही प्रियास परस पर मिलते हैं तो ज्यान और कर्म की गंगा यमना मिलने से एक नई धारा भक्ती भावना की दिर जीवन की सरस्वति के रूप में उत्भूत होती है इस समन्वे से त्रिवेणी संगम बनता है उसका अवगाहन करने वाले इस धर्थी पर स्वर्ग का आनन लेते हैं जीवन मुक्त बनाते हैं और मंदुष्य रूप में देवता कहलाते हैं इसी परम लक्ष की पूर्थी करना आंतरिक काया कल्प साधना का आधार भूत उद्देश है चांदरान था सर्विधित नियम पूर्णीमा से अमावस्या तक भोजन घटाने तदुपरान क्रमशक बढ़ाते हुए अगली पूर्णीमा को नियत मात्रत इसमें मन का कठोर सैयम जिस प्रकार संभव हो पाता है वह अन्य साधनों में नहीं है आहार साधना के अतरिक्त तब तितिक्षा में प्राश्चित की चर्चा की जाती है इसके बिना अपना मन अन्ता करन धोए विगत को धोए विगत को भुलाए बिना साधना मात्र भायों पचार भर रह जाती है कल्प साधना का अर्थ ही यही है कि अंदर से बाहर तक साधक पूरी तरह बदल जाए पुराने कैचुली निकाल फेंकें नूतन चोला पहने कल्प साधकों को उपुवास, जब, स्वाध्याय, सत्संग जैसे तैनिक कृत्यों की पूर्तितो शास्टर परंपरा के अनुसार ही करने चाहिए पर साध यह नहीं बूलना चाहिए कि यह अवधि तत्वतह अंतर जगत की गुद्धियों को सुल जाने के लिए की मन्थन के लिए है उसी को चिंतन मनन कहते हैं इसी क्रिया रहित प्रकिरिया को चांदरान कल्प का मेरुदंड आधार केंद्र कहना चाहिए चांदरन व्रत की पध्यति को हम और भी अधिक वैज्ञानिक बना रही हैं उपवास के सासाथ, एनिमा, तिकी पट्टी, वाष्प स्नान, कटि स्नान, सूरी किरन चिकिच्या, व्रतिका लेपन आधी, पंच कर्मों द्वारा, पेठी नहीं वरन, शरीर के अन्य अंगों का भी शोधन होता है और देखा यह गया है कि एक वर्ष तक किसी सुयों किच्या की और शदी चिकिच्या की अपेख्षा एक महिने के चांद्रण व्रत से कहीं अधिक लाभ होता है बुद्ध, महावीर, शंकराचार्य, नानद, कबीर, रामानूज, चैतन्य, ज्यानेश्वर, समर्थ, रामकृष्ण परमहंस, गांधी, अर्विंद, रमन, आधी मैं से एक भी अपने जर्मस्थान में नहीं बसा भले ही उन्हें वहाँ साधन सुविधा के त्रिस्टी से सुगमता रही हो एशा, महामद, आधी, प्रमुक धर्म संस्थापकों के संबंद में यही संबंद में यही बात है उन्हें जन्नु भूमी से प्रेम ना रहा हो, ऐसी बात नहीं पर परस्थिती का मनहस्थिती पर जो प्रभाव पढ़ता है और उसके कारण लक्ष की और गतिशिल होने में जो व्यवधान पढ़ता है उसे देखते हुए दूर तर्शिता ने यही सुझाया कि स्थान बदलकर ही महारकार्य संपन्न करने में सुविधा होती है धर्म शास्त्र में पाप निवरत्ती और पुन्न प्रवरत्ती दोनों उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उप्यक्त साधन चांदरायन तब बताया गया है और पुन्न प्रकरिया के पांश प्रमुक भाग यहां है पहला एक महिने तक आहार के घटने पढ़ाने वाला उपुवास दूसरा गुप्त पापों का प्रागटी करन तीसरा आंतरिक परिवरत्तन कर सकने वाला वातावर्ण में निवास और अनुशासन का थिपालन चौथा अन्तह करन को परिश्कृत करने वाला योगा भ्यास जुक्त तब साधन पाच्वा दुश करमों की ख्षती पूर्ती और पुन्य वर्धन की परमार्थ पराणता इन्हें पूरा करने से चांद्रान तब संपन्न होता है कल्प साधना के साधक यदि श्रत्था प्रज्या एवं निस्ठा का समोचित समाविश करते हुए उनकी साधना में सनलग्न रहें तो वे अपने में आश्चर जनक परिवर्तन का अनुभाव करेंगे काया रूपांतर तो कठिन है उसे दुरबलताओं और रुग्णता से ही एक सीमा तक उभारा जा सकता है परिवर्तन तो सदा अंतराल का ही होता है इसी आधार पर शुद्र को महान, नर को नारायन, पुरुष को पुर्षोत्तम बनाने का अवसर मिलता है पुस्तक के कुछ बिंदु, चांदरायन साधना उपचार और अंतरमुखी दर्शन, कल्प साधना का उद्देश और स्वरूप, आध्धात्विक काया कल्प की साधना का तत्व दर्शन, उच्यस्तरिय प्रयोजन के लिए उप्युक्त वातावरण, आहार साधना एक महत् पुन दिन युगाप्यास